जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ दिनों में lithium को लेकर भारत में काफ़ी सारी बात हुई। 59 लाख टन टोटल lithium मिला है भारत में, जिसके बारे में बात की जा रही है कि उसका खनन किया जा सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं ये साढ़े तीन लाख करोड़ का जो lithium भारत में मिला है, इसके कारण काफ़ी सारे नेचुरल क्लैमिटीज़ को भी हम लोग इन्विटेशन भेज सकते हैं, और क्या इसके खनन के ऊपर रोक भी लगाई जा सकती है। इन सभी चीज़ों के ऊपर हम बात करने वाले हैं, क्योंकि देखिए जिस रीजन में ये lithium मिला है वो हिमालयन प्लेट्यू कहलाता है, और वो एक ऐसा एरिया है जहाँ पर कि अर्थक्वेक्स जो हैं काफ़ी फ्रीक्वेंटली आते रहते हैं। ऐसे में ऐसी जगह पर खनन करना काफ़ी मुश्किलात पैदा कर सकता है। ऐसे में जान लेते हैं कि क्या भारत इस साढ़े तीन लाख करोड़ के खजाने को इनकैश कर पाएगा। और आपको बता दूं, अगर इस खजाने को भारत इनकैश कर पाता है तो सऊदी अरब या फिर खाड़ी देशों में जिस तरीके से ऑयल बेस्ड इकोनॉमी है ना, भारत में भी ये lithium एक बहुत बड़ी इकोनॉमी का रोल प्ले करेगा और सबसे बड़ी बात, भारत को वर्ल्ड लीडर्स की श्रेणी में और ऊपर पहुंचा देगा। जम्मू कश्मीर में उनसठ लाख टन lithium का भंडार मिला है। इसकी कीमत करीब करीब साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए है। जियोग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि जीएसआई ने 9 फरवरी को इसकी जानकारी दी। भारत इस समय चीन से 80% lithium खरीदता है, लेकिन अब lithium का जो भंडार मिला है वो चीन के कुल भंडार से करीब चार गुना ज़्यादा है। ऐसे में अगर भारत इस lithium के प्रोडक्शन में कामयाब हो जाता है तो वो खाड़ी देशों जितना अमीर बन सकता है। जी हाँ, मतलब एक तरह से आप सपने देखना शुरू कर सकते हैं। देखिए lithium की अगर बात करें तो lithium एक सॉफ्ट और लाइट वेट मेटल है। इतना सॉफ्ट कि आप इसे अपने घरेलू चाकू से भी काट सकते हैं और इतना हल्का कि ये पानी में तैरने लगता है। ये मेटल केमिकल एनर्जी को स्टोर करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल देता है। आज से करीब 233 साल पहले 1790 में ब्राजील के जोजे बेनिफेसियो डी आंद्राल्डाई सिल्वा को पत्थरनुमा इस मिनरल पेटालाइट मिला था। ये देखने में सफ़ेद से भूरे रंग का था और आग में फेंकने पर चमकीले लाल रंग का हो जाता है। 1817 में स्वीडन के केमिस्ट जॉन अगस्ट ने इसके कारण पर गौर किया तो पता चला कि पेटालाइट में एक अननोन एलिमेंट भी छुपा हुआ है। इस अननोन एलिमेंट को पेटालाइट से आइसोलेट यानी कि अलग करने के बाद जॉन ने उसे lithium नाम दिया, जो ग्रीक वर्ड लिथोस यानी कि पत्थर से आया है। lithium आपके घर की दीवारों पर लगी घड़ी से लेकर आपके Laptop, मोबाइल, रिस्ट वॉच और हर उस डिवाइस का हिस्सा है जो बैटरी से चल रही है। इन उपकरणों की बैटरी में lithium सबसे ज़्यादा होती इन उपकरणों की बैटरी में lithium सबसे ज़्यादा होता है। lithium की ग्लोबल डिमांड की वजह से इसे व्हाइट गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। इंटरनेशनल मार्केट में एक टन lithium की कीमत करीब सत्तावन लाख रुपए है। इस कैलकुलेशन के हिसाब से भारत में मिले lithium की कीमत साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए आंकी गई। दुनिया इस समय फ्यूल एनर्जी से ग्रीन यानी कि रीन्यूएबल एनर्जी की ओर शिफ्ट हो रहा है। अब aircrafts, wind turbine, solar panel, electrical vehicle, इन सभी में lithium का उपयोग बढ़ रहा है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक lithium और कोबाल्ट जैसे मेटल की डिमांड दुनिया भर में 2020 तक 500% तक बढ़ जाएगी।
ऐसे समय में किसी भी देश में lithium का भंडार मिलना उसकी इकोनॉमी के नज़रिए से बेहद इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल लेवल पर कम से कम हर साल करीब एक लाख मैट्रिक टन lithium का प्रोडक्शन होता है। International energy agency for cost के मुताबिक दुनिया की डिमांड पूरी करने के लिए इसके प्रोडक्शन को 40 गुना तक बढ़ाना पड़ेगा। 2028 तक lithium बैटरी मैन्युफैक्चरिंग मार्केट में इन्वेस्टमेंट नौ लाख बारह हजार करोड़ रुपए तक बढ़ जाएगा। अनुमान के मुताबिक इलेक्ट्रिक व्हीकल का ग्लोबल मार्केट 2030 तक 823 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा। अगर हम भारत की बात करें तो 70% तक कमर्शियल व्हीकल इलेक्ट्रिक वाले हो जाएंगे। इसके अलावा 30% प्राइवेट कारें और 80% टू व्हीलर इलेक्ट्रिक बेस्ड हो जाएंगे। तो ऐसे में आप खुद ही समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का मार्केट कितना बड़ा है। भारत अपने lithium भंडार को लिथियम रिजर्व में कन्वर्ट करने में अगर सफल हो पाया तो हम न केवल डोमेस्टिक लेवल पर lithium बैटरी के निर्माण के लिए आत्मनिर्भर हो जाएंगे, बल्कि दुनिया भर में lithium एक्सपोर्ट भी कर सकेंगे, जो कि इकोनॉमी को बूस्ट करने का ही काम करेगा। अगर हम अभी हाल फिलहाल की बात करें तो भारत अभी 10 से भी ज़्यादा देशों से lithium इंपोर्ट करता है। फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 में भारत ने 6000 करोड़ से भी ज़्यादा का lithium दूसरे देशों से इंपोर्ट किया है। भारत ने सबसे ज़्यादा 3500 करोड़ रुपए से ज़्यादा का lithium चीन से खरीदा है। ये उसके टोटल lithium इंपोर्ट का तिरपन दशमलव सात छः परसेंट है। साल 2018 में भारत ने करीब 11,700 करोड़ से भी ज़्यादा का lithium इंपोर्ट किया था। साल 2014 से 2018 के बीच भारत में lithium का इंपोर्ट 310% तक बढ़ गया है। भारत में lithium की डिमांड चीन, हांगकांग, वियतनाम, अमेरिका और जापान, ये पांच देश मिलकर पूरा करते हैं। भारत में lithium भेजने वाले देशों में इसका हिस्सा करीब पंचानवे परसेंट है। तो आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि China, America, Hong Kong, Vietnam, इनके ऊपर कितनी ज़्यादा डिपेंडेंसी है इस समय भारत की। अगर हम सबसे बड़े भंडार की बात करें तो सबसे बड़ा भंडार इस समय बोलिविया में है, जहां पर करीब 210 लाख टन lithium पाया गया है। उसके बाद अर्जेंटीना है, जिसमें करीब 190 लाख टन है। अब देखिए, यहाँ पर एक और बात यह है कि जम्मू कश्मीर के सलाल हैमान में lithium भंडार के बारे में जीएसआई की टीम को 1999 में ही पता चल गया। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मोदी जी ने ही वहाँ पर जाकर गड्ढा खोदा था। टेक्निकल भाषा में इसे हम जी फोर स्टेज कहते हैं, यानी धरती के अंदर जांच कर उसके नीचे मिनरल होने की आशंका जताई जाती है। आधुनिक उपकरणों और टेक्नोलॉजी के अभाव में भारत को जी फोर से जी थ्री स्टेज तक पहुंचने में 20 साल से ज़्यादा लग गए। जी थ्री स्टेज में सैंपल की फिजिकल और केमिकल स्टडी के जरिए रिसोर्स के अनुमानित भंडार का पता किया जाता है। जीएसआई के मुताबिक हम अभी इसी स्टेज में हैं। जम्मू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर पंकज श्रीवास्तव के मुताबिक क्षेत्र में माइनिंग की जा सकती है या नहीं, ये जानने के लिए हमें जी टू और जी वन स्टेज की स्टडी का इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात, पर्यावरण। पर्यावरण को आखिर इस खनन से क्या मिलेगा? lithium का भंडार जिस क्षेत्र में मिला है वो हिमालयन रीजन में आता है। ये पूरा का पूरा इलाका भूकंप प्रभावित क्षेत्र में आता है। इन जगहों पर खनन होने से धरती खिसक सकती है।
2022 में पब्लिश हुई नेचर कंजर्वेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक lithium के खनन से सैकड़ों एकड़ जमीन बंजर हो जाती है। इसका सबसे ज़्यादा नुकसान वाइल्ड लाइफ और स्थानीय आबादी को होता है। lithium के खनन के लिए भारी मात्रा में पानी भी लगता है। मतलब सीधा सीधा अंदाज़ा लगा लीजिए कि एक टन lithium निकालने में करीब करीब 20 लाख लीटर पानी लग जाता है। तो आप खुद सोचिए कि पानी भी यहाँ पर कितना लगेगा। वहीं एक स्टैंडर्ड इलेक्ट्रिक कार में 20 किलो lithium का उपयोग होता है। इसका मतलब एक कार बनाने में चालीस हज़ार लीटर पानी लग जाता है। एक टन lithium के खनन के साथ ही 15 टन कार्बन भी रिलीज होता है, जिसको लेकर पूरी दुनिया में समय हल्ला मचा हुआ है। लेकिन समझने वाली बात यह है कि कैसे नेचुरल रिसोर्स मिलने के बाद खाड़ी देशों की तकदीर बदल गई। क्या हम लोग भारत में भी वैसी उम्मीद कर सकते हैं? देखिए, सबसे पहले कतर को समझिए। करीब 12,000 वर्ग किलोमीटर में फैला ये देश 1922 तक बसावट के काबिल तक नहीं समझा जाता था। यहाँ रहने वालों में बड़ी आबादी मछुआरों और मोती चुनने वालों की थी। ये खाना बदोश थे जो अरब देशों में भ्रमण किया करते थे। 1930-1940 के दौर में जब जापान ने मोती का प्रोडक्शन शुरू किया तो कतर की अर्थव्यवस्था बिगड़ गई। लोग बेहतर विकल्पों की तलाश में यहाँ से पलायन करने लगे। देश की आबादी घटकर महज चौबीस हजार तक सिमट गई। लेकिन उन्नीस सौ उनचालीस में कतर के वेस्ट कोस्ट पर दोहा से लगभग 80 किलोमीटर की दूरी पर दुखान में मिले ब्लैक गोल्ड यानी कि तेल के कुएं ने इस देश की किस्मत बदल दी। दूसरे वर्ल्ड वॉर के बाद कतर ने तेल निर्यात शुरू कर दिया। देश में लोग रहना पसंद नहीं कर रहे थे, वहां के आबादी में तेजी से बढ़ावा देखने को मिली और उन्नीस सौ सत्तर तक एक लाख से भी पार पहुंच गई। देश की जीडीपी ने भी लंबी उछाल लगाते हुए 300 मिलियन अमेरिकी डॉलर के आंकड़े को पार कर लिया। तेल इंपोर्ट ने कतर में अवसरों का अंबार लगा दिया। यहाँ तेजी से बदलाव और आधुनिकीकरण हुआ। उन्नीस सौ इकहत्तर में इंजीनियरों ने कतर के पूर्वोत्तर तट से दूर नॉर्थ फील्ड में विशाल प्राकृतिक गैस रिजर्व की खोज करी। ये रिजर्व कतर के आधे हिस्से यानी 6000 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। आज कतर के पास ईरान और रूस के बाद प्राकृतिक गैस का तीसरा सबसे बड़ा रिजर्व है। साल उन्नीस सौ छियानवे में तरल प्राकृतिक गैस से भरा एक जहाज जापान से रवाना हुआ। ये कतर का पहला बड़ा गैस निर्यात था। इसके बाद कतर की जीडीपी साल दर साल बढ़ती ही चली गई। 2003 से 2004 तक कतर की जीडीपी तीन दशमलव सात फीसदी से बढ़कर उन्नीस दशमलव दो फीसदी हो गई और इसके दो साल बाद 2006 में बढ़कर छब्बीस फीसदी हो गई। आज कतर में प्रति व्यक्ति जीडीपी 50 लाख से भी ज़्यादा है। इसी तरह सऊदी अरब 1930 में इसी तरह सऊदी अरब 1930 के दशक तक आपस में लड़ने वाला एक कबीलिया इलाका था। यहाँ के लोग ऊंट और भेड़ बकरियों के सहारे अपना गुजारा किया करते थे। 1932 को प्रिंस शाह अब्दुल अजीज बिन सऊद को पता चला कि उनके देश में तेल का बड़ा भंडार है। वो इस तेल को निकालने के लिए अमेरिकी कंपनी से डील करते हैं। 1938 में खुदाई शुरू हुई और उस देश की ज़मीन से इतना तेल निकला कि विशेषज्ञ भी हैरान रह गए। तेल की खोज ने सऊदी अरब को आर्थिक स्थिरता के साथ खुशहाली भी दी। वर्ल्ड बैंक के बाद सऊदी अरब के बारे में उन्नीस सौ अड़सठ में आंकड़े मौजूद हैं। इन आंकड़ों के मुताबिक सऊदी अरब में उन्नीस सौ अड़सठ तक प्रति व्यक्ति जीडीपी इकसठ हजार रुपए के करीब थी, जो एक दशक बाद उन्नीस सौ इक्यासी में चौदह लाख के पार चली गई। ये वो दौर था जब तेल बेचकर सऊदी प्रति व्यक्ति आय के मामले में अमेरिका से भी आगे निकल गया था। इस समय देश भारत से तिरसठ गुना ज़्यादा अमीर था।
आज भी देश दुनिया के सबसे अमीर देशों में शुमार है। 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी में प्रति व्यक्ति जीडीपी 19 लाख रुपए से भी ज्यादा है। तो ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर lithium का भंडार भारत के लिए काम आता है तो भारत की इकोनॉमी को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। लेकिन बात वहां पर यह भी कि पर्यावरण को भी इससे एक बड़ा नुकसान पहुंच सकता है। तो ऐसे में देखना होगा कि किस तरीके से पर्यावरण के साथ बैलेंस बनाते हुए lithium का हम लोग उपयोग कर पाते हैं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।